Hello students myself Dr. Kishukla मैं आपको business environment become first year में आपको lectures provided आज नो आपको business environment क्या होता है इसका introduction पहले पहला दोपिक जो हमाना है इसमें unified slabs आपका चलेगा Unit 1, Unit 2, Unit 3, Total 6 units आपके इस slabs में include हम first unit को लेते चलेंगे क्योंकि कोई भी चीज समझने से पहले हमें उसका basic concept की रहा जाए इसलिए उसका introduction आज इन आपको business environment के introduction के बारे में उसका क्या होता है उसके components क्या होते हैं उसका introduction इस chapter में आपको दूँगी तो first of all what is business environment हम इंवार्मेंट में चाने से पहले first of all हम ही के समझना होगा what is business आप पहले से पढ़के आया होगी जो हमारी commerce के students है वो और इपढ़े हो गए लेकिन हमारी science के students है उनके लिए business शब का मतलब क्या मतलब business business दो शब्दों से मिलके बना है busy and mess यानि जो वेक्टी किसी काम में busy रहता है उसे हम business आपको कई बार ये word भी उसके लोगे लोगे this is none of the business तो वो चीज जो word हम use कर ले उसका पूरा-पूरा मतलब हमें पता होना चाहिए what is the business तो business हमारा दो वर्ड से मिलके बना है that is busy and less य दो शब्दों से मिलके बना है that is busy plus less यानि कोई वेक्टी किसी कारे में व्यस्त रहता है तो उसे हम business कहते हैं या उसको व्यस्त रहना कहते हैं ये हो गया business का मतलब लेकिन हम यहां व्यस्त रहने की बाट नहीं कर रहे हैं हम यहां business environment पढ़ गया हैं यानि कि हम पर्यावरण के बाड़े में पढ़े हैं और व्यवसाइट का मतलब होता है कि जितने भी हमारे जो व्यवसाइट चलता है उसके according हम business की अब definition आपको आदि सम्झाने का है बिजनेस की दो definition है that is old concept and modern concept पहले old concept में हम सिर्फ यह बान के चलते थे कि what is the mutual gain दोनों का mutual gain उसमें हम सिर्फ एक चीज़ को motive बान के चलते थे कि हमें profit होना चाहिए जो हमसे समान खरीद के ले जा रहा है वो भी अपना profit के बारे में सोचता था और जो हमारे facturers होते थे वो भी अपने profit के बारे में ही सोचते थे तो old concept क्या था business is an occupation of which money gain is the principal object and money loss is the main risk उसमें सिर्फ दो ही बाते हमें यहां में रखनी होती थी जो हमारे कुराने इंचाहरा थी कि business करने का मत्तद है या तो हमें profit होगा और यह हमारा सबसे जादा अच्छी हमारा mutual gain होगा यह सबसे बड़ा gain होगा और जो हमारा main risk होगा उ profit पैसा गया तो वो risk ठीक है वो हमारा loss लेकिन यह विचार भारा जैसे जैसे time to time हमाई surroundings change होती गई यह विचार भारा तब तब तक रही जब तक lack of education था जब तक lack of knowledge थी हमारे जो after independence इतने लोग पढ़ी थे नहीं थे तब तब इतना business को लेकर के बहुत ही ज्यादा modern concept किसी में नहीं आया नहीं उसके बारे में इतना लोगों ने सोचा धीरे धीरे जैसे जैसे हमारी generation educated होती गई उसको यह समझ में आया कि business का मतलब सिर्फ mutual gain नहीं है बिजनेस का मतलब सिर्फ profit नहीं है, बिजनेस का मतलब सिर्फ loss नहीं है, बिजनेस का मतलब है कि हम जितनी भी हमारी complexities हैं, उन सब को एक सार हम जब combined लरके दिखते हैं, उसे हम business करते हैं, तो modern concept हमारा business का क्या है? business means the whole of complex of commerce and industry, business का मतलब modern concept में कि commerce और industry के सारे components को मिला करके हम business को define करते हैं, अब उसमें आपका क्या आता है? commerce, basically commerce में आपका आता है, banking, insurance, transport and so on, जब कि आपकी industries में आता है, basic industries, the network of anchory industries, यानि कि industries और हमारे जितने भी आपकी जो commerce है, commerce से related, जितने भी हमारे factors हैं, उन सब को एक सार हम combine करके कहते हैं कि ये business है, अब यहाँ पर हम ना mutual gain की बात कर रहे हैं, और ना ही हम यहाँ पर यह बात कर रहे हैं कि यहाँ पर main factor money loss, जो main risk है, वो money loss है, यहाँ पर main factor क्या है, कि हमें customer को कितने जादा से जादा हमें satisfied करना है, क्या मतलब हुआ कि अगर आप ध्यान दें, या आज का business आप देखें, त प्रोडक्स में चेंडेस का दखें, उसको market में save करें, यानि customer का जितना जादा expand होगा, और हमारे साथ ही साथ से यहीं तक नहीं, अब modern concept में business का मतलब यह है, कि जितना जादा हम customer को अपने से जोड सके, प्लस हमारी market value या हमारी share value जितना जादा से जादा उसमें जोड सके हमारी market image भी तो अच्छी होनी चाहिए, कि यह नहीं कि सब हम business कर रहे हैं, हमें पैसा आ रहा है, जा रहा है, बस that's it, ऐसा नहीं है, हम कहीं business को लेटे बखड़े हैं, अब हमारा business जो होता है, वो society के development के लिए होता है, वहां कि रहने वारे लोगों के development के लिए business की अठाता योगा स्टार्ट की जो हमारी commerce की students है, मुझे आते हों कि what is the barter system, barter system में यह आपने पढ़ा होगा, कि हम कोई विए चीज लेने चाहते थे, तो उसके बद्ले में दूसरी चीज दे आते थे, जिसे मां पुझे पुराने टाइम में कोई लोग अगर 8 kg दाल लेने है, तो उ उसके बद्ले में हम value pay कर रहे हैं, और value pay करना है सिर्फ इतना ही नहीं कि से value pay कर रहे है, value को हम जो भी pay कर रहे हैं, हम उसमें पूरी तरे अपने आपकी satisfaction भी चाहते हैं, आप हमेशा जब भी आप pay कर लो, तो यह source समझ के pay कर लो इतना पैसा लगा रहे हैं, इसमें हमें क् satisfaction या हमारा जो purpose है, वो सौल हो रहा है या नहीं हो रहा है, तो modern concept में business कर रहे होता है, whole of complex of commerce and industry, जहां पर मैंने आपको बताया, commerce से related आपकी insurance, banking, और transport and so on, क्यों? क्योंकि हमारे goods man के factory में दो नहीं रखे रहे हैं, हमारे goods man के distribution होगा, उनका market channel में हो जाएंगे, particular markets में उनको पहुँचना है, किस market में पहुँचने में, transporting की क्या cost आरी है, कभी-कभी shipping भी हमको use कर दी पड़ती है, कभी-कभी हमको truck से उनको load करके भीजना पड़ता है, बहुत सारे तरीके हैं, हम goods को उनके distribution channel तक पहुँचाते हैं, तो उसमें हम transporting भी use करते हैं, उसमें हम labors भी use करत करते हैं, उसमें हम banking भी use करते हैं, क्योंकि हम बनिवाद है कि हम payment करते हैं, और आप प्रेजिक सिनाटर में जैसे कि आप दुटर डिजिटल इंडिया की बच्चे हैं, आप लोंको यह पता होगा कि अब धीरे-धीरे banking हमारी digital भी आरी है, आपने e-way bill सुना होगा, e-way payment सु करते हैं, तो यह सब का खैर आपको बताया जाएगा, distribution, यानि आप industries में, जो basic industries थी हमारी, हम उनको भी लेकर चलते हैं, और engineering industry, यानि सहायक उद्योग, जिसे हम कहते हैं, उनका भी हम उनको भी लेकर के चलते हैं, यानि जो एक हमारी, जो एकड़ बस्टार्टिक जो हमारे उनको support करने के लिए छोड़ी-छोड़ी industries लगाए गई हैं, उनको भी, यानि modern concept हमारा अब बहुत बड़ा concept है, उसमें जो definition है, जो मैंने आपने जो लिखी है, इसको आप देख सकते हैं, लेकिन इसके अलावा ये चीज आपको और धानती है modern concept में, कि आप इसमे customer को जितना ज़्यादा सज़ादा जोड़ सकते हैं, वो भी इसमें include है, प्लस हमारी market share value ही इसमें फूली तरह से include, तो अब इसके पहले हम लोगे पढ़ा था कि old concept and modern concept of business क्या होता है, जब हम ये पूरा clear कर चुके हैं कि what is the old concept and what is the modern concept, तो modern concept को ध्याया में रखते हुए, ब हमारी business की characteristics, उसके जो लक्षण है, वो भी change हो जाएगी, ठीक है, पहले business जैसे हमने बताया, सिर्फ goods and services, हम सिर्फ goods और services का ही आदान प्रणान हमारा बता था, उससे आदे हम, या यह कहिए, मोटी सी बार सिर्फ goods लेते हैं, services बहुत जादा provide नहीं होगी है, क्योंकि हमारा जो country था वो बहुत जादा डेवलर नहीं था, लेकिन अब modern concept में, business की characteristics भी change हुए है, और उनकी जो numbering है, जो की numbers है, वो भी बहुत जादा बढ़ गया, तो पहले आते है, exchange of goods and services, पहला characteristics हमारा है, कि business का, जो main goal election, जिसे हम कहते हैं, वो है exchange of goods and services, दूसरा, इसमें profit motive, जो हमा जाया, modern concept में यह कभी नहीं कहा कि उसमें profit motive हमारा, जो है, उससे हमारा कोई लेना देना नहीं, लेकिन profit motive के साथ-साथ, हमने और भी चीज़ें उसमें जोड़ दी, यानि profit motive हम से पेट साथ कर ले, आगे ऐसे बैठेर है, नहीं, हमें customer को satisfied करना है, जिसे continuous हमारा profit बढ़ा, तो इसमें profit motive, उसमें second आता है, third है आपका continuity in dealings, business का तीसरा characteristics है, continuous उसमें dealings होती रहनी चाहिए, it is a dynamic process, यह लोगने वाला process नहीं है, कि आज हमें कर लिया और हम बैठे हैं, हम हर बार इसमें change होते रहते हैं, और dealings में हमें changes लाने पटे हैं, आपने देखा होगा कभी value proper customer से हमारी वनी हो, फिर है आपका entrepreneurship and risk, यहाँ पर business entrepreneurship जिसे हम हिंदी में उद्यम शीलता करें, और risk जिसे हम करते हैं, जोगिया, यहाँ पर उद्यम शीलता से मतलब है कि जो हमारे new businessman, business कोई जरूरी नहीं है कि जो पीडी तर पीडी कर रहा है वही business करेगा, क्योंकि अब हम professional courses provide करते हैं, जिसकी वज़े से, सिर्फ business man का बच्चा business man बने, यह जरूरी नहीं है, अब जिसके पास caliber है, जिसके पास knowledge है, वो business man बन सकता है, तो यहाँ पर entrepreneurship and risk की बात आती है, business में सबसे बड़ी बात है, risk factor, हमें risk लेना ही पढ़ता है, क्योंकि markets में हमें कभी opportunities मिनती है कभी-कभी हमें threat भी face करें पर है, ठीक है, यानि कभी हमें अहाँ पर आपको अफसर प्रजान होंगे, और कभी-कभी आते लिए सामें threat होगी, कि इसको हम कैसे face करें, अचानक से market का down हो जाना, अचानक से recession आ जाना, यह सारी चीजें आपको entrepreneurship and risk हो, then आता है creation of utility, business का मतलब क कितना जादा से जादा हम time, place और money का अच्छा से अच्छा उसको utilize कर सके, then customer satisfaction, जैसके रूम बदा चुके कि इसमें customer का satisfied होना, सबसे बड़ा factor है, innovation and research, continuation में हमको innovation and research कर दे रहना चाहिए, जिससे कि हमें market में नई opportunities क्या है, इसके बाए में पहले से हमें पता हो, और हाँ human activity में भी changes लाता है, उनकी 20-25 उनको भी active बना रहते हैं, और फिर आता है business is a social activity, और last है business is a bold science and art, social activity इसके हैं कि ये हमारी society को development में हमें बहुत जादा helpful होगा है, दूसरी चीज है business is a bold science and art, ये science भी है, और ये art भी है, art कि कि किस दला से हम उसको अच्छे से अच्छा आपक कर सकते हैं, दूसरी चीज साइस कि उसके जितने भी राक्तर्स हैं वो हम उसको compute कर सकते हैं